अलो दोस्तो मैं हूँ यूनुस सेयद एक कैंसर पेशन्ट आज मैं आपको मेरी पूरी कैंसर की दास्तन बताने वाला हूँ कहते है हमारी जिन्देई का कुछ भरोसा नहीं आज है तो कल नहीं दुनिया के ए मुसाफिर मन्जिल तेरी कबर है तैक कर रहा है जो तू वो दो दिन का सफर है और इसी दो दिन के सफर में हमारे साथ कुछ चीज़े अच्छी होती है कुछ चीज़े बुरी होती है और कुछ में फर्गिशन कॉलेज में पढ़ रहा था और उसे के साथ UPC के पढ़ाई कर रहा था एक दिन सरकारी नोकरी लग जाएगी इस उम्मित पर मेरी दुनिया कायम थी अपनी गरीब हालात से लड़ते जगड़ते पढ़ रहा था लेकिन कोरोना के वज़े से लॉकडाउन लग तो मैं अपने नानी के घर चला गया लॉकडाउन में एक्जाम होने वाली नहीं थी इसलिए पढ़ाई के साथ कुछ तो काम किया जाए ये सोचकर मैं पास की इंडेस्टिल एरिया में सीकुरिटी गाड का काम करने लगा पढ़ाई और काम सब ठीक चल रहा था लेकिन मैं मैं धीरे-धीरे कमजोर गिरने लगा मैं बीमार गिरने लगा मुझे लगा कि शायद एक्सरसाइज करने के वज़े से मसल पेन या मसल क्रैम सो रहे है पर बाद में मुझे तेज बुखार आने लगी निन में पसी ना आता उल्टिया होने लगी भूग लगती ही नहीं थी खाना बहुत कम हो गया सरदर्द रहने लगा चक्कर आने लगी पूरा बदन दर्द करता और बॉडी का कलर जो है वो पीला होने लगा मुझे लगा शायद जौन डिस यानि पीलिया है पर जब मैंने ब्लड टेस्ट किया तो उसमें यज बी डबली बी सी प्लेटलेट्स का रखता है मैं वहां के नजदी के अस्पताल में एडमिट हो गया एडमिट होने के बाद मेरे साथ अस्पताल में नाना रहते हैं मुझे थोड़ा सा बुरा रखता कि उस उमर में मैंने नाना की सेवा करनी चाहिए लेकिन किसमत ने उल्टा कर दिया था अस्पताल में मेरी स बाइपसी करने का फैसला लिया अस्पताल में मेरी सलाइन शुरू थी उसी के साथ इंजेक्शन एंट्यूबाइटिक्स भी शुरू थे दो खुन की बॉटल भी चड़वाई थी अब बाइपसी करने के लिए मेरा ऑपरेशन थेटर में एक घंटे का ऑपरेशन चला मेरी थो और यही से शुरू ही मेरी दर्द की कहानी मेरी दर्द की दास्ति मेरे बोन मैरो के सैंपल पुना के मंगिशकर अस्पताल में बेजे गए दो दिन के बाद रिपोर्ट आएगा ऐसा डॉक्टर ने कहा और आखिर वो काला दिन आही गया एक दिन शाम मेरी सलाइन शुरू थ थी मैं बेड पर लेटा था तभी डॉक्टर कुलकर्णी और उनकी टीम मेरे पास आई उनके चेरे से ही मालूम हो रहा था कि कुछ सीरियस प्रॉब्लेम है आज एडमिट होकर पूरे दस दिन हो चुके थे डॉक्टर रूम में आये और बताया कि आपका रिपोर्ट आया है और जो रिपोर्ट है वो थोड़ा सीरियस है पुछ बाते एक्स्प्रेन करने के बाद बहुत ही एमोशनल होती हुए कहा कि आपको बलड कैंसर है मेरे तो कानों पर विश्वासी नहीं हो रहा था मेरे पैरो तले जमीन खिसक गई थी तब मैंने डॉक्टर से कहा कि आप शायद मजख कर रहे होगे या फिर किसी ओर की रिपोर्ट मुझे बता रहे होगे तब डॉक्टर ने कहा कि नहीं सीरियसली आपका ही रिपोर्ट है और आपको ही बलड कैंसर है और हमको भी ये बताते हुए बहूत बुरा लग रहा है उसके पहले बात ये थी कि मुझे कैंसर कैसे हो सकता है मैं न ड्रिंग करता हूँ, न स्मोक करता हूँ, न तंबाकों, न बीडी किसी भी तरह का कोई बेडिक्शन या बुरी आदत नहीं है मैं वर्क आउट इक्सरसाइज करता हूँ, योग प्रानायम करता हूँ, फिटनेस पर बहुत काम करता हूँ, खान पान की आदद भी अच्छी है, जादा तेल, मीर्च, नमक शक्कर वाली चीजे भी नहीं खाता, मेरी लाइफस्टैल भी अच्छी है, परिवार में किसी को कै कैंसर भी नहीं था, तो फिर अच्छनक से इतनी बड़ी बीमारी मुझे कैसे हो सकती है, विश्वास करना बहुत ही मुश्किल था, उसी अस्पताल में दूसरे दिन एक कैंसर के डॉक्टर आये, उन्होंने हमें समझाया, कि आपको अच्छे से अच्छे कैंसर अस्पताल म पड़ेगा, वहाँ पे छे साथ मैंने आपकी ट्रीटमेंट चलेगी, और सब कुछ ठीक रहा, इंफेक्शन नहीं हुआ, कुछ कॉंप्लिकेशन नहीं हुए, तो आपको कम से कम, कम से कम 12 लाक रुपे खर्च आ सकता है, वहाँ पर मेरे साथ सिर्फ मेरे नाना थे, उन्हो दुखी, चिंतित कभी नहीं देखा था, क्योंकि हाला थी कुछ ऐसे थे, मेरे घर में सबसे बड़ा मैं हूँ, भाई बैन चोटे हैं, पापा हमेशा बिमार रहते हैं, तो मम्मी अकेली खेती में मजदूरी करके, थोड़ा बहुत कमाती, और हमारा घर चला थी, अब इस ह कैंसर ऑस्पिटल पर रिसर शुरू हुआ, कौन से हस्पादाल में जाना चाहिए, कहाँ पर ट्रीटमेंट करवानी चाहिए, कितना खर्चा आएगा, कहाँ पर सस्ते में ट्रीटमेंट हो सकती है, ये सब बात हम डिसकस करने लगे, क्योंकि मुझे भी कैंसर के बारे में ताबिल भी नहीं थे, इसलिए शौट्स गर्ट भी शुरू हुए, जैसे कि आयरवेद, होमियोपैती, यूनैनी, इत्यदी, एक दिन मेरे दोस्त के जरीए, मुझे टाटा कैंसर ऑस्पिटल मुंबई के बारे में पता चला, फिर हमने डिसाइड किया, कि हम आगे की ट्री कर मेरे साथ मुंबई में रहने की जम्मेदारी उठाई, एक दिन सुबह के अंदेरे में ही, मैं, मम्मी और नाना ने मुंबई का सफर शुरू किया, जब अंदेरे में चिराक की रोशनी में एक कदम आगे रखते हो, तो दुसरे कदम का रास्ता अपने आप दिखता है, आ रूस काउंटर पर जाओ, एक बिल्लिंग से दुसरी में चाओ, जेरोक्स लाओ, फिर फीज भरो, फिर आईडी काड मिलेगा, ऐसा करते करते पूरा दिन स्रिफ फाइल बनाने में ही चला गया, मैं भोका पैसा इतर से उदर दोड रहा था, क्योंकि मेरे साथ मेरी मम्मी थ दॉक्टर को कंसल्ड करके एडमिट होने तक रात के ग्यारा बज गये थे, इस तरह से मेरा इलाज शुरू हुआ, इलाज छे मैने से जादा चलने वाला था, इसलिए मुंबई में रहने का इंतजाम भी करना था, फिर हमने दस बाइदस की प्राइवेट रूम रेंड पे जो कि अस्पताल से 17 किलोमेटर दूर थी, गली बोई मुवी की तरह का वो एरिया था, अपना टाइम आएगा नहीं, अपना टाइम अपन खुद लाएगा, ये सोच कर मैंने आगे की ट्रीटमेंट शुरू की, उम से हर रोज सुब अस्पताल जाना होता, दिन भर अलग- इवनिंग मेरा इलाज चलता, आना जाना हम आटो या टैक्सी से करते, पर पेट्रोल महेंगा होने की वज़े से उनका भी बिल बढ़ गया, हर रोज आने जाने के लिए ही सिर्फ कम से कम 500 रुपय लगते, फिर हमारी डॉक्टर के साथ जॉइन क्लिनिक मीटिंग हुई, ज इसमें उन्होंने हमें आगे की ट्रीट्मेंट का प्रोटोकाल समझाया, उन्होंने कहा कि 6-7 मैंने ट्रीट्मेंट चलेगी, कैंसर सेल ब्लास्ट 86% है, कैंसर पूरी तरह से ठीक होने के चांसे 40-50% है, मैंने कहा मेरे लिए 1% भी बहुत बड़ी बात है, डॉक्टर ने आ कोई गारेंटी नहीं दे सकते, बोन मैरो ट्रांस्प्लांट के लिए मेरे भाई बयान की मेडिकल हिस्ट्री पूछी गई, ब्लड गुरूप पूछा गया, ट्रांस्प्लांट का खर्चा मिनिमम 16 लाक बताया गया, उसके बाद कुछ चीज़े इतनी निगेटिव बताई गई कि मेरी मम्मी के आख से आसू आ गए और कोई भी बेटा अपने माग को रोते हुए नहीं देख सकते, डॉक्टर ने कहा किसी भी तरह का वाईरल फंगल बैक्ट्रेल इंफेक्शन नहीं होने दिना है, फ्रूट्स, फ्रूट जूस, नारिल पानी सब बंद करना है, फि वेपड़े काम करना बंद कर रहे थे, सांस नहीं ले पा रहा था, और ऐसा लग रहा था कि कोई मेरे सीदे में लोही की रोड बार बार गुसा रहा हो, इतना दर्ग था, कोरोना टेस्ट भी निगिटिव आई थी, फिर डॉक्टर ने मुझे आईस्यो में डालने का फैसला लिया, तब रात के देड़ बच चुके थे, मुझे आईस्यो में शिफ्ट किया गया, फैंट लेटर ऑक्सिजन लगाया गया, सलाइन लगाने के लिए हाथ की वेइन में सुई डालना शुरू किया, पर सभी वेइन कोलाप्स हो चुकी थी, तो डॉक्टर सुई वेइन में चुबा कर देखते, फिर निकालते, फिर दूसरी वेइन में डाल कर देखते, ऐसा करते करते मेरा पूरा हाथ की वेइन प्रिक कर दी गई, फिर दूसरे हाथ की वेइन प्रिक करना शुरू किया, ये भी हाथ में कई जगा सुई चुबाने पर भी वेइन नहीं मिली, तो फ लेकिन वहाँ पर भी वेन नहीं मिली मेरे दोनों हाथ पेर सुई चुबा चुबा कर चन्नी हो गये थे फाइनली मेरे गले की छोटी सी नस काट कर सेंटरल लाइन डाल दी गई और हाथ की एक नस काट दी गई और उसमें से आईवी लाइन डाल के सलाइन इंजेक्शन शुरू हुए डॉक्टर ने ममी को कहा कि आप इतना मेडिसिंस लेकर आईए क्योंकि आईवी में बहुत सारे मेडिसिंस और सर्जिकल चीजे लगती है मेडिसिं का बिल हमारा सत्तर अजार हुआ था इतने पैसे तब ममी के पास नहीं थे तो ममी ने रिष्टारों को रोते रोते फोन लगाया लेकिन रात के तीन बजे थे इसलिए किसी ने फोन नहीं उठाया तब फाइनली ममी डॉक्टर के पास चली गई उनको सब सिचुएशन बताई तब डॉक्टर ने हमारा आईडी कार जमा करवाया और क्रिट पर मेडिसिन देने के लिए मेडिसिन वालों को कहा तब जाकर मेरे ट्रीटमेंट आगे बढ़ी कई सारे टेस्ट बलड टेस्ट किये गए कोविड की टेस्ट भी की गई जो कि निगेटिव आई फिर एक्सरे किया गया तब मेरे लेफ्ट लंग में पूरी तरह से पानी दिखाई दिया एक्सरे में मेरा लेफ्ट लंग आदा ही दिखाई दे रहा था इतना फंगल इंफेक्शन हुआ था मेरा सिर्फ राइट लंग ही काम कर रहा था और उसमें भी इंफेक्शन स्प्रेड होना शुरू हुआ था इस वज़े से मैं ठीक से सास ही नहीं ले पा रहा था दर्द इतना था कि लग रहा था शायद अब मैं मरने वाला हूँ मेरे आख से आसू बहना शुरू हुए थे लेकिन इतनी जल्दी मैं हिम्मत हारने वालों में से नहीं था तब खुद को पॉजिटिव विल पावर के साथ समझाया कि कुछ भी हो जाए तुझे जीना ही पड़ेगा क्योंकि जीने के लिए बहुत सारी वज़ा है और सबसे बड़ी वज़ा तो खुद माई है एक बार नसीब आप का साथ छोड़ेगा लेकिन बुरे वक्त में सर पर मा का हाथ और सब की दुआव का साथ हमेशा रहेगा अगले 25 दिन तक मैं एड्मिट था हर रोज का मेरी सिन का बिल 15 से 30 दर तक आता करजा ले लेकर मेरी ट्रीटमेंट चल रही थी अस्पताल में मेरी हालत ऐसे थी कि मैं पानी का गलास भी खुद हाथ से नहीं उटा सकता था 15 दिन तक मैं बैड पर बैट कर ही था और सुआया ही नहीं था क्योंकि जैसे मैं पीछे सोने के लिए जुकता तबी मेरे सीने में दर्द बहुत ज़्यादा बढ़ता और खासी इतने जोर से आती कि मुझ से खुद निकलना शुरू हो जाता इंसान अगर दो दिन ठीक से नहीं सोया तो उसके अगले दो तीन दिन खराब हो जाते है लगातार 15 दिन और रात ना सोने से मेरे पुरी साइकलोजी दिमागी हालत पुरी तरह बिगड गई थी बहुत से चीजों का भरम होता था आखों से सब धुंदला दिखता था और लगातर बैट कर मेरी कमर पैर भहुत दर्द करते पैर सूच कर तीन गुना हो गयते बेड से उठना चलना सब बन था सीने में जोर का दर्द तो 24 गंटे रहता था कुछ दिनों के लिए मेरी आवाज भी चली गई थी क्योंकि इंफेक्शन गले में भी हुआ था अत पैरों में जुंजुनी आती थी सर में चक्कर रहता था और इसी हालत में मेरा बोन मैरो टेस्ट के लिए फिर से कमर के हड़ी तोड़ कर थोड़ा सा बोन मैरो निकाला गया उसी के साथ रीड के हड़ी में केमो का इंजेक्शन भी दिया गया पहले से ही बैट बैट कर मेरी कमर और पीट दर से सुन हो गई थी और उसमें ये बायोपसी और रीड के हड़ी का इंजिक्शन हुआ जिसकी वज़े से मुझे बैटना भी मुश्किल हुआ तकलीप की लेवल इतनी थी कि इससे जादा आप तकलीप ही नहीं हो सकती थी दर्द को इतना दर्द हुआ कि दर्द को भी दर्द का एहसासी ना रहा इसी बीच एक दिन मेरे हाथ में चार टागों का छोटा सा ओपरेशन करके सेंटरल कैट्डर लाइन डाल दी गई उसका भी एक अलग से टिंशन रहता नहाते वक्त उसे प्लास्टिक का कवर लगाना पड़ता और हाथ उपर बांद के फिर नहाना पड़ता सोते वक्त भी हाथ को एक लाइन में ही रखना पड़ता हर पाच से छे दिन के बाद उसकी ड्रेसिंग करनी पड़ती उसका बैंडेज बदलना पड़ता अगले एक मेने तक मैं विल्चेर पर ही था जब विल्चेर पर बैठता तो बहुत बुरा लगता उसके टायर देखकर मुझे मेरे साइक्लिंग ट्रेकिंग के दिन याद आते कभी जिन्देगी में सोचा नहीं था कि इस करियर के उमर में कैंसर होगा और मैं विल्चेर के बिना चल नहीं पाऊंगा अब तो करियर की स्पेलिंग भी कैंसर दिखाए देती है और अगर किसी ने कैंसल खा तो भी कैंसर सुनाए देता है एक बात का बुरा और भी लगता कि मम्मी को विल्चेर ढकलने पड़ती विल्चेर लेकर पूरे अस्पताल में गुहना पड़ता कभी लिफ्ट में आना चलना पड़ता विल्चेर चलाने के लिए भी ताकत चाहिए होती है मा ने हमारे लिए पहले ही बहुत संगर्ष किया है और अब मेरे वज़े से और भी उसको तकलिव होती है यह देखकर मुझे बहुत जादा बुरा लगता है इसका अगला पार्ट अगले संडे को आएगा तब तक आप अपने चनल को सब्सक्राइब करो और हस्ते मुस्कुराते सेहत मन रो बाबाई टेक केर